हेलो दोस्तों, free online teaching 1 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एमपी बोर्ड कक्षा दसवीं विषय गणित के कुछ most important object type question देखेंगे, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले देखते हैं हम अध्याय एक वास्तविक संख्याएं। तो इसमें से आपको कुल सात अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपका एक अंक का ऑब्जेक्ट टाइप प्रश्न, दो अंक का एक प्रश्न और एक चार अंक का प्रश्न। तो सबसे पहले देखते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्ट टाइप प्रश्न। प्रश्न क्रमांक एक है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें पहला प्रश्न है, छियानवे व चार सौ चार का एच सी एफ होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा चार। इसके बाद देखते हैं हम दूसरा प्रश्न, यदि दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस व एच सी एफ आठ हो तो एल सी एम होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा चार। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक तीन, यदि दो धनात्मक पूर्णांक पी एवं क्यू तथा पी बराबर ए बी वर्ग हो तो क्यू बराबर ए वर्ग बी हो, एलसीएम पी क्यू होगा। तो आपको एलसीएम बताना है पी क्यू का, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ए वर्ग बी वर्ग। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो, खालिस्तान भरिए। इसमें पहला प्रश्न है, कणी तीन एक खालिस्तान संख्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा अपरिमेय। इसके बाद देखते हैं हम दूसरा खालिस्तान, परिमेय एवं अपरिमेय दोनों खालिस्तान संख्या हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा वास्तविक। इसके बाद देखते हैं तीसरा खालिस्तान, S C F A B गुणित L C M A B बराबर क्या होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए गुणित बी। इसके बाद देखते हैं चौथा खालिस्तान, यदि ए बराबर एक्स घन वाई स्क्वायर तथा बी बराबर एक्स वर्ग वाई घन, जहां एक्स वाई अभाज्य संख्या है, S C F A B बराबर क्या होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एक्स वर्ग वाई वर्ग। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन, सत्य असत्य बताइए। तो इसमें पहला प्रश्न है, कणी दो एक अपरिमेय संख्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा सत्य। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक दो, अपरिमेय संख्या को संख्या रेखा पर अंकित नहीं किया जा सकता, तो इसका आंसर हो जाएगा असत्य। इसके बाद देखते हैं तीसरा प्रश्न, प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सत्य। इसके बाद देखते हैं चौथा प्रश्न, प्रत्येक अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा असत्य। इसके बाद देखते हैं पांचवा प्रश्न, परिमेय संख्या पी बटे क्यू का दशमलव प्रसार शांत होगा यदि क्यू को टू के ऊपर एन की पावर पाँच के ऊपर एम की पावर में लिखा जा सके, तो इसका आंसर हो जाएगा सत्य। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक चार में एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखो। तो इसमें पहला प्रश्न है, यदि ए व बी दो प्राकृतिक संख्या हैं तब S C F A B एवं L C M A B में क्या संबंध होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा S C F A comma B गुणित L C M A comma B बराबर ए क्रॉस बी।
इसके बाद देखते हैं दूसरा प्रश्न, यदि अंडर रूट पी एक अपरिमेय संख्या है तो पी कौन सी संख्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पी एक अभाज्य संख्या होगी। इसके बाद देखते हैं तीसरा प्रश्न, यदि पी एक अभाज्य संख्या है और क्यू एक धनात्मक पूर्णांक है, तब यदि पी ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो कौन सा तथ्य निश्चित रूप से कहा जा सकता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पी ए को भी विभाजित करेगा। इसके बाद देखते हैं हम अगला प्रश्न, चौथा, अंक गणित का आधारभूत प्रमेय लिखो। तो ये इसका उत्तर हो जाएगा कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या के अद्वितीय गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जबकि गुणनखंडों का क्रम कैसा भी हो। तो आपको इन सभी ऑब्जेक्ट टाइप प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लेना है, क्योंकि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अगले वाले वीडियो में हम आपको दो दो अंक के और चार अंक के क्वेश्चन विथ सॉल्यूशन के साथ प्रोवाइड करा देंगे। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।